हम बनाते हैं बहतर भविश्य नौ निहालों को सिख्षा की रहा दिखाते हैं हम हम प्ले इस्कूल रोड नमबर 13 द्वारिकापूरी लोड चुटिया राची सिर्सेरा में टूट मामले में सुप्रीम कोड ने एहम फैसला देते हुए केंद सरकार के प्रतिनी दी राजपाल की भूमिका की आलोच ना की है उद्रव ठाकरे के इस्तिपार नहीं होने पर पूर्ब की इस्तिति बहाल करने की टिपनी दी है उद्दब गुट वाले शिवसेना बना में एक नात शिंदे वाले शिवसेना विवाद में सुप्रीम कोड की पाच जजो की समिधान पीट ने एहम फैसला सुनाया सुप्रीम कोड ने कहा कि अगर उद्दब खाकरे ने सुतिपा न दिया होता तो वह पुराने स्थिती बहाल कर सकते थे यानि कि वो सीएम रह सकते थे महराष्ट की राजनितिक संकट पर सुप्रीम कोड की पाच सरदसी समिधान पीट ने मामला साथ जजो की पीट को सौपने का फैसला किया है इसों के साथ कोड ने इस मामले में कई एहम टिपनिया भी की है सुप्रीम कोट ने माना है कि महराष्ट के राजपाल का निरने भारत की सम्विधान के अनुसार नहीं था हलाकि कोट ने मामले को सुनवाई के लिए बड़ी बेंच के पास भी भेज दिया है कोट ने अपने फैसले में उद्दब गुट के पर्मोखारूपों पर मुहर लगाई जिसमें कोट ने राजपाल भगत सिंग कोशियारी का फैसला गलत माना इसपिकर राहूल नर्वेकर का फैसला गलत माना बरत गोगावले जो शिंदे गुट के नेता है कि विहीब की नियो और मलाल करने वाला भी है अगर उद्धव ठाकरे उस समय इस्तिपार नहीं दिये होते तो शायद आज महराष्ट में तक्था पलट हो सकता था तो वहीं शिंदे गुट का कहना था कि चालिस विदायक उनके साथ है इसलिए विहिप नियोक्त करने का अधिकार उनके पास है जबकि सीम उद्धव ठाकरे ने शिपसेना का परमुख होने के डाते सुनेल पर्भु को वहिप नियोक्त किया था अब कोट ने साब किया है कि शिंदे गुट की नियोक्ती सही नहीं थी कोट के फैसले के बाद वरिष्ट अदिवक्ता अबशेक मरु सिंग्वी ने कहा कि हर मामले पर सत्य के जीत हुई है ये बात सही है कि उद्धव ठाकरे ने उस समय इस्तिपा नहीं दिया होता तो आज फैसला उद्धव के बक्ष में होना चाहिए था एस्पेकर को तुरंद कतर उठाना चाहिए और तुरंद विदायकों को अयोग घोशित करना चाहिए समविदान पीटने विस्तित रूप से सब अपने निशकर्ष लिखे हैं कारणों के साथ महराष्टर के विशे में जितने भी मूल मुद्धे है कानून के वो हमारे बक्ष में हुए हैं राजजपाल का निड़ने गलत है उन्होंने ऐसे तथ्यों को देखा जो नहीं थे वहाँ पर जो नहीं देख सकते थे राजजपाल का निड़ने को गलत करार किया गया स्पीकर का निड़ने जिनोंने किसी और की विप को उपर आधार पर अपना निड़ने किया उसको गलत माना है ये कहा है कि विप सिर्फ राजदेतिक पार्टी की हो सकती है न कि वो विधाई का पार्टी की हो तो हर महत्वपूर कानूनी मुद्दे पे सत्य की विजे हुई है हम नमन करते हैं उच्छतम नयायले को ये बात सही है कि माननिय उदव ठाकरे जो उस वक्त मुख्यमंत्री थे उन्होंने स्तीफा दिया इस ते उनको रिलीफ नहीं दी लेकिन आज सबसे महत्वपूर निशकर्ष क्या है कि माननिय स्पीकर को तुरंत निड़ने करना है कम समय में डिस्क्वालिफिकेशन पेटिशन का तो मैं आप से एक प्रश्ट पूछना चाहता हूँ कि डिस्क्वालिफिकेशन पेटेशन का डिड़ने तो एक ही हो सकता है उन्होंने विप का अस्विकारिता की लोगों ने विप का उलंगन किया तो जब आपने विपका उलंगन किया तो क्या बचा? मानिये स्पीकर को तुरंट उस आधार पे डिस्कौलिफाइ करना चाहिए और इसी से न्याय होगा सत्तिकी विजेग। का फैसला सही नहीं था क्योंकि राज़पाल के पास इस निश्कर्स पर पहुशने का कोई ठोस अधार नहीं था कि उद्दव ठाक्रे बहुमत हो चुके हैं तेसरा के शिर्स अधालत ने कहा कि चुके उद्दव ठाक्रे ने फ्लोर टेस्ट का सामना किये बिना है इस्तपाद दिलाकर राज़पाल ने नयायोचित काम किया अगर उद्दव ठाक्रे ने इस्तपा नहीं दिया होता तो यहाँ दालत पिशले स्तिती को बहाल कर सकते थी और पाच्चमा की चीप जश्टिस ने कहा कि अगर यह मान भी लिया चाहे कि विधायक सरकार को छोड़ना चाहते तब भी सिर्फ और संतोश ही सामने आया था फ्लोर टेस्ट राज़नितिक दल के अंद्रोनी या बाहरी मतवेदों को हल करने का जर्या नहीं हो सकता अच्छा के पार्टी के अंदर इसमर्मतवेद हो सकते हैं कि वे किसी सरकार को समर्थन करे या नहीं करे उसके सदस्त फैसला नहीं ले सकते थे कि कुछ सदस से शिर्फ सिर्फ को छोड़ना चाहते हैं और आट मार के सुप्रीम कोड ने कहा कि फ्लोर टेस्ट कराने का राज़पाल का फैसला गलत था राजपाल के तरब से विवेका अधिकार का इस्तमाल समिधान के अनुरूप नहीं था अजनितिक दल मैनमानी नहीं कर सकते हैं अब साथ जजो के पेट नवाब रेविया राजपाल तथा स्पीकर की भूमिका पर फैसला लेगी जस पर कितना समय लगेगा ये भी फिलालता है नहीं है आपको उदादे कि इससे पहले शरत पवार ने भी उद्धव के इस्तिपा देने का फैसला गलत था हमें बात करनी चाहिए थी ये पूरा बवाल जून 2022 से शुड़ हुआ था जून 2022 में एकनातर शिंदे ने शिपसिना के 49 विदायकों के साथ मिलकर ततकालीन मुखमंतरी उद्धव ठाकरे के खलाब बगावत कर दी थी जिसे M.B.A. सरकार गिर गई के थे उन 16 विदायकों को अयोग ठहराने की मांग की गए जब धकती है सास जब रूरते हैं अपने मुमोरता है जबाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमिक निसां देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां